Hello friends, welcome back once again on Awaken Brains. मैं आप सब दोस्तों का एक बारी फिर से Awaken Brains पर welcome करता हूं, स्वागत करता हूं एक और नए वीडियो में एक और नए अपडेट के साथ। दोस्तों यहां पे ये अपडेट आया है रिसेंटली jkssb की ऑफिशियल वेबसाइट पे, आप देख सकते हैं government of Jammu and Kashmir J&K services selection board, और यहाँ पे ये नोटिफिकेशन आया है। सब्जेक्ट में आप पढ़ सकते हैं selection list for the post of laboratory assistant home department, और एडवर्टीजमेंट नोटिफिकेशन नंबर ये 06 ऑफ 2020 था और अंडर आइटम नंबर 231 की ये पोस्ट थी। दोस्तों यहाँ पे हम इसको इन डिटेल डिस्कस करेंगे इस पूरी selection list को। अगर आप चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो इसी तरह का कंटेंट देखने के लिए इस चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें। सब्सक्राइब का बटन प्रेस करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन का आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि हर लेटेस्ट अपडेट इसी तरह से आपको इन फ्यूचर भी हमारे एंड से मिलता रहे। और अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा, अच्छा लगा, तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में फीडबैक देना ना भूलिएगा। तो बिना वक्त गवाए चलो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे jkssb कह रहा है where is the home department, indent number से, इस इंडेंट नंबर से हमें ये नोटिफिकेशन भेजता है इन पोस्टों के लिए। नाम है पोस्ट का, नेम ऑफ the post है लेबोरेटरी असिस्टेंट, और कार्डर बताया जा रहा है यूटी कार्डर। ओपन मेरिट की 8 पोस्टें, एससी की 2 पोस्टें, एसटी की 2 पोस्टें थी, ओएससी की 1 पोस्ट थी, एएलसी आईबी की 1 पोस्ट थी, आरबीए की 2 पोस्टें थी, पहाड़ी स्पीकिंग पीपल 1 पोस्ट थी, ईडब्ल्यूएस 2 पोस्टें थी, और इस तरह से टोटल नंबर जो है वो 19 दिखाया जा रहा है। और अब यहाँ पे इसकी क्वालिफिकेशन जो रखी गई थी लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए, having bachelor's degree in forensic science और bachelor's degree in medical subject और in of any of the following subject from the university recognized by UGC, molecular biology, biochemistry, microbiology, biotechnology and genetics, or having bachelor's degree in non-medical subject or in any of the following subject from university recognized by UGC. अब electronics, computer science, IT, provided that not more than 4 of candidates shall be selected having electronics, computer science, IT as one of the subject. अब इसी तरह से J&K service selection board ने यहाँ पे 19 पोस्टें जो है वो एडवर्टाइज़ की और उसके बाद इसका CBT examination लिया गया और उसके बाद यहाँ पे बताया जा रहा है कि कमेटी ने उन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी किया और अब फाइनली यहाँ पे कमेटी ने इस selection list को आइटम नंबर 231 को होम डिपार्टमेंट से जो पोस्टें आई थी और पोस्ट का नाम था लेबोरेटरी असिस्टेंट, इसकी आज जो है selection list जो है बताई गई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरह से इनने अपना डेटा प्रोवाइड करते हुए यहाँ पे नीचे आज ही की डेट में दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको फिर से बता दूँ, यहाँ पे आज 1 अगस्त 2022 है और ये selection list आपकी स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे। Annexure A final selection list of the candidates for the post of laboratory assistant home department UT cadre और एडवर्टीजमेंट नोटिफिकेशन नंबर 06 ऑफ 2020 और आइटम नंबर 231। selection list जो है ओपन मेरिट की है, यूटी काडर की पोस्ट है और यहाँ पे आप देख सकते हैं परसेंटाइल बहुत हाई गया है, 100 100 100 ऊपर की 3 पोस्ट हैं। और इसी तरह से नीचे आप चलें तो 99 99 99 और यहाँ पे आप देख सकते हो ओपन मेरिट में आरबीए का कैंडिडेट आया है, आरबीए का कैंडिडेट आया है। तो इस तरह से आरबीए वालों के लिए कुछ हद तक थोड़ी राहत थी दो पोस्टों के लिए, ताकि वहाँ से नीचे से दो आरबीए के कैंडिडेट ऊपर आए होंगे। और इसी तरह से ओपन मेरिट का अब यहाँ पे वेटिंग लिस्ट दिखाया जा रहा है। इसी तरह से फिर एससी कैटेगरी का आप देख सकते हैं, यहाँ पे एससी कैटेगरी में 89.61 और आगे डेसिमल्स आप देख सकते हैं। इसी तरह से एसटी के अंदर देखें तो 92.20 और इसी तरह से आगे, और इसी तरह से नीचे चलें सोशल कास्ट में 99.30, तो उसी तरह से आप नीचे चले एएलसी में 96.69, इसी तरह से आरबीए में 99.055 और इसी तरह से पहाड़ी स्पीकिंग पीपल 93.97 और इसी तरह से यहाँ पे ईडब्ल्यूएस में आप देख सकते हैं 98.61 और आगे डेसिमल्स आप देख सकते हैं। तो साथ साथ में हर एक की वेटिंग लिस्ट भी दी हुई है। तो दोस्तों यही था अपडेट हमारे एंड से और jkssb के एंड से, और ये selection list थी for the post of laboratory assistant home department, advertisement number 06 of 2020 और आइटम नंबर 231। तो I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इसी तरह के लेटेस्ट वीडियोस को आगे भी देखने के लिए इस चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन आइकन प्रेस करना ना भूलें। साथ ही साथ अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में फीडबैक देना ना भूलिएगा। तो thank you so much once again, all the best and God bless you all.